नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त राशी दोस्तों दिपावली हिंदूओं का एक महत्मूंट तोहार है जैसे जैसे दिपावली का महीना पास आने लगता है लोग अपने घरों को साफ करने में लग जाते हैं यही नई लोग बजार से नई तस्वीरे और घर को सजाने का समान लेकर घर आते हैं और अपने घर को सजाते हैं लेकिन कई बार घर को जादा सुंदर बनाने के चक्कर में कई बार ऐसी कलतिया कर बैठते हैं कि वास्तू के विपरित स्थिती बन जाती है इसलिए घर को सजाते समय वास्तू को भी ध्यान में रखना चाहिए आज मैं आपको बताऊंगी कि दिपावली पर घर को कैसे सजाएं पहला टिप्स दिपावली के मोके पर बहुत से लोग टीवी और फ्रिज की खरीदारी करते हैं टीवी और फ्रिज को उत्तर तथा पूर्व दिशा की और मुख करके लगाएं ड्राइंग उत्तर पूर्व दिशा को विशेश रूप से सजाएं तीसरा टिप्स जल के भीतर नमक मिलाएं और पूरे घर में अंदर इसका चिर्काव करें इस तरह की मानेता है कि नमक वायू से नकरात्मक को सोक लेता है और घर के भीतर सकरात्मक वातावरन सुसजित करता है चोथा यदि आप घर के लिए कोई पेंटिंग या तस्वीर खरीद रहे हैं तो इन बातों का ध्यान रखें कि पेंटिंग दूपते हुए जहाज, युद, लड़ाई या उदास महल की ना हो उकते हुए सूरज की, मुस्कराते हुए चेहरों की, फूलों की आदी आप दिनों में नई घड़ी लेकर आते हैं पर वास्तु घ्यान ना होने के कारण उसे गलत दिशा में लगा देते हैं, घड़ी लगाने के लिए उत्तर पूर्व तता पश्चिम दिशा को उत्तम माना जाता है, इन में से किसी एक दिशा में घड़ी लगाने से घर में शुप स समधान की बाकी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल चमतकरी समधान को आज ही सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक कमेंट और शेर करना ना भूले